shahrukh khan, उफ, ये एक आदमी, इस एक आदमी ने ना अंधभक्तों की आंखों में मिर्ची डाल रखी है, धनिया बो रखा है अंधभक्तों के लिए इस एक आदमी ने। अब ताजा ताजा मिस्र में PM modi के स्वागत में कुछ ऐसा हुआ कि अंधभक्तों को कस के मिर्ची लग गई। दोस्तों, shahrukh khan का बेटा ड्रग्स मामले में फंसा तो अंधभक्त एक महीने तक नाचते रहे। बाद में आर्यन इस मामले में बेकसूर साबित हो गया, छूट गया। फिर आई पठान की बारी। shahrukh khan की फिल्म पठान, जिसकी हीरोइन दीपिका पादुकोण की इस ऑरेंज बिकिनी पर तो अंधभक्त सड़कों पर ऐसे उतरे ऐसे उतरे कि पूछिए मत। और नतीजा क्या हुआ, पठान हिंदी सिनेमा की सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म बन गई। और अब एकदम ताजा ताजा मिस्र में, जहां PM modi अपने बहुत ही महत्वपूर्ण दौरे पर थे, वहां भी न जाने भक्तों की नींद उड़ाने वाला ये नाम shahrukh khan कहां से आ गया। दोस्तों, बीजेपी और IT cell का पूरा जोर ये बताने में है कि PM modi ने इजिप्ट जैसे मुस्लिम देश में जाकर गजब का माहौल बना दिया। हालांकि अपने देश में तो PM modi कभी मस्जिद जाते नहीं है, लेकिन इजिप्ट के अपने सरकारी कार्यक्रम में वहां की मस्जिद भी गए, मुसलमानों के साथ फोटो भी खिंचाई, वहां का राजकीय सम्मान भी लिया। तो IT cell वालों ने इन तस्वीरों का ऐसे प्रचार किया कि देखिए modi जी को दुनिया भर के मुसलमानों से कितना प्यार मिलता है। वहीं पीएम जैसे ही पहुंचे मिस्र में, उनके स्वागत में मिस्र की एक 19 साल की लड़की ने उनके लिए हिंदी गाना गाया। जैना नाम की इस इजिप्ट की लड़की ने पीएम के स्वागत में शोले फिल्म का गाना है ना, ये दोस्ती हम नहीं तोड़ेंगे, उस गाने को गाया इस मिसाल से कि मतलब इजिप्ट और भारत की दोस्ती के लिए। तो पीएम भी जैना की हिंदी सुनकर बड़े हैरान हो गए कि भाई तुम्हारी हिंदी इतनी अच्छी है। पीएम ने ये कहा जैना से कि तुम्हारी हिंदी इतनी अच्छी कि पहचानना मुश्किल है कि इंडिया की बेटी हो तुम या इजिप्ट की बेटी हो। इसके बाद जैना से वहां मौजूद इंडियन रिपोर्टर्स ने सवाल पूछने शुरू कर दिए, क्योंकि पीएम ने उनकी तारीफ की थी। तो जैना से रिपोर्टर्स ने, इंडियन रिपोर्टर्स ने सवाल पूछा कि आपको बॉलीवुड का कौन सा स्टार पसंद है? तो जवाब में जैना ने कह दिया shahrukh khan, I love Shahrukh Khan. अब बेचारी इजिप्ट की जैना को थोड़ा ही पता था कि shahrukh khan ये एक नाम अंधभक्तों की रातों की नींद उड़ा देता है। यहाँ पूरा IT cell Modi ji की इजिप्ट यात्रा की फोटोज हिट कराने में लगा था और जैना ने बस इतना कह दिया I love Shahrukh Khan, तो बैठे बैठाए ये क्लिप हिट हो गई। जोक सपाट दोस्तों, पर क्या आपको पता है shahrukh khan की वाकई में इजिप्ट में गजब की फैन फॉलोइंग है। कुछ पुराने ट्वीट्स मुझे मिले, देखिए। पत्रकार अरुणा चंद्रशेखर दिसंबर की अपनी इजिप्ट यात्रा में बताती हैं कि वहां शाहरुख और अमिताभ बच्चन के लिए क्या दीवानगी है। कुछ साल पहले शाहरुख की फिल्म दिलवाले को लेकर देखिए वहां के लोगों में कितना उत्साह, कितना एक्साइटमेंट है। वहीं नवंबर में ही डीएमके नेता सलमा बताती हैं, जो मिस्र में गई हुई थी, वो लिखती हैं, मैं मिस्र में हूँ, यहाँ मिलने वाला हर दूसरा व्यक्ति मुझसे कहता है हमें भारत से प्यार है, ये shahrukh khan का देश है। दूसरे देशों से भारत के लिए इतना प्यार लाने के लिए धन्यवाद shahrukh khan. हालांकि मुझे शक है कि वर्तमान केंद्र सरकार के मन में आपके लिए कोई प्यार है या नहीं।
वैसे ही सच है दोस्तों कि जिन स्टार्स को हम बस नचैये मानते हैं वो एक्चुअली में भारत की सॉफ्ट पावर है। जैसे कुछ साल पहले चीन में आमिर खान की फिल्म दंगल रिलीज हुई थी, उसके बाद से आमिर खान चीन के बहुत बड़े स्टार बन गए हैं। तो आमिर खान की जब भी फिल्म चीन में या किसी दूसरे देश में दिखाई जाएगी तो भारत की फिल्म होगी ना, भारत का कल्चर रिप्रेजेंट करेंगे आमिर खान। वैसे ही दुनिया भर में shahrukh khan को लेकर भी बहुत उत्साह है। अंधभक्त पसंद करें या ना करें, shahrukh khan वाकई में भारत का नाम बढ़ाते हैं विश्व भर में। लेकिन कितने दुख की बात है कि 31 साल के अपने इतने सफल करियर में सुपरस्टार shahrukh khan जैसे आदमी को भी पहली बार अपने देश में एक खास वर्ग से, सबसे नहीं, एक खास वर्ग से इतनी नफरत झेलनी पड़ती है। आप इजिप्ट में shahrukh khan के नाम की ऐसी दीवानगी पर क्या सोचते हैं दोस्तों, कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। और जैसा कि मैं बार बार कहती हूँ, मेरा ये चैनल नया है दोस्तों, मुझे आपके सपोर्ट की ज़रूरत है। जितना हो सके चैनल को सब्सक्राइब करें, जितना हो सके मेरे लिंक को शेयर करें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा तादाद में मैं जल्दी लोगों तक पहुँच पाऊँ। शुक्रिया।